जिस पल का सबको इंतजार था फाइनली वो पल आ ही गया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पवन सिंह के इस साल के पहले भक्ति गाने के बारे में और इस साल नवरात्रि का आगाज पवन सिंह एक ऐसे गाने से किए हैं जिसको सुनने के बाद आपको भी ये लगेगा कि पवन सिंह देर आए हैं लेकिन दुरुस्त आए हैं। जी हाँ, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जहां अब तक खेसारी लाल यादव के नवरात्रि के दो गाने आ चुके हैं, वहीं कल तक पवन सिंह का एक भी गाना नहीं आया था और नवरात्रि शुरू होने में सिर्फ एक दिन बचा है, लेकिन पवन के गाने का कोई अता पता नहीं चल रहा था। हालांकि तीन दिन पहले पवन सिंह ने अपने आने वाले पहले भक्ति गाने का पोस्टर को शेयर कर दिया था, लेकिन उस पोस्टर में ये नहीं लिखा था कि ये गाना कब तक आएगा, बस लिखा था कमिंग सुन। और इधर खेसारी लाल यादव एक के बाद एक लगातार गाने रिलीज किए जा रहे थे। अब ये सब देखने के बाद पवन फैंस और बेताब हो रहे थे कि उनके स्टार का गाना क्यों नहीं आ रहा है। लेकिन कल रात में जब पवन सिंह के सोशल मीडिया से एक नया पोस्टर शेयर किया गया और पोस्टर को शेयर करके कैप्शन में पवन सिंह की तरफ से जब लिखा गया कि जय माता दी, कल सुबह नौ बजे आ रहे हैं, आप सभी का प्यार आशीर्वाद बना रहे, तब पवन सिंह के फैंस को सुकून मिला कि अब उनके स्टार का भी भक्ति गीत आने वाला है। और आज सुबह सुबह मां अम्बा फिल्म भक्ति नाम के म्यूजिक कंपनी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर पवन सिंह के इस साल के पहले देवी गीत को समय से रिलीज न करके 9:45 पर रिलीज कर दिया जाता है। लेकिन जैसे ही ये गाना रिलीज किया जाता है उसके कुछ ही देर बाद ये गाना प्राइवेट कर लिया जाता है। यानी जिस यूट्यूब चैनल से गाना पवन का रिलीज किया जाता है कुछ देर बाद उस यूट्यूब चैनल से गाना गायब हो जाता है। इसका मतलब ये निकाला जाता है कि गाने को जानबूझकर कंपनी ने प्राइवेट कर लिया है। खैर आ, ये गाना फिर से री अपलोड कर दिया गया है, यानी आप माँ अम्बा फिल्म्स भक्ति के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जाकर देखिएगा तो आपको अब ये गाना सुनने और देखने को मिल जाएगा। बाकी हम आपको आगे की वीडियो में आज ही आए पवन सिंह के पहले भक्ति गाने के बारे में बताते हैं और इस गाने का रिव्यू करते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सबसे पहले बात करें पवन के इस गाने के टाइटल की, तो गाने का नाम है फूल अड़हुल। और अगर आप जब इस गाने को सुनिएगा तो आपको कहीं भी अड़हुल के फूल का बहुत ज्यादा जिक्र सुनने को नहीं मिलेगा। इस गाने के पहले लाइन में सिर्फ एक जगह अड़हुल के फूल का जिक्र किया गया है, बाकी टाइटल देकर कहीं ना कहीं सबको ये लग रहा था कि अड़हुल के फूल वाला जो लाइन है वो हो सकता है गाने का हुक लाइन होगा, क्योंकि आमतौर पर ऐसा ही होता है कि जब कोई गाने का जो हुक लाइन होता है उसी को गाने के टाइटल में लिखा जाता है। लेकिन इस गाने में ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस गाने का हुक लाइन कुछ और है और गाने का टाइटल कुछ और है, यानी हुक लाइन टाइटल से बिल्कुल भी मैच नहीं करता है। अब बात की जाए गाने के बोल का, तो इस गाने के बोल को लिखा है विनय बिहारी ने, यानी पवन सिंह ने जिस गाने से इस साल के नवरात्रि का आगाज किया है वो गीत विनय बिहारी का लिखा हुआ है और विनय बिहारी को भक्ति गीत लिखने में महारत हासिल है। वो इससे पहले भी पवन सिंह के लिए एक से बढ़कर एक देवी गीत लिख चुके हैं और वो सारे गाने काफी पुराने गाने हैं, लेकिन पुराने गाने होने के बावजूद भी आज भी नवरात्रि के अवसर पर वो सारे गाने जो विनय बिहारी के लिखे हुए हैं वो अक्सर सुनने को मिल जाते हैं।
इसके अलावा अगर बात की जाए आवाज की, तो इस गाने में पवन सिंह के साथ भोजपुरी इंडस्ट्री की मशहूर सिंगर शिल्पी राज की आवाज है और इस गाने की शुरुआत ही शिल्पी राज की आवाज से होती है। बाद में पवन सिंह का आवाज सुनने को मिलता है। बाकी गाने में प्रियांशु सिंह की म्यूजिक है और इस गाने में प्रियांशु सिंह का म्यूजिक काफी कमाल का है। इस गाने पर रील खूब बनने वाला है। ये गाना रील बनाने वाले क्रिएटर्स को काफी अच्छा लगेगा क्योंकि गाने का हुक लाइन बहुत मजेदार है, गाना जबरदस्त है। बात करें इस गाने में नजर आने वाली मॉडल श्वेता झा की, जिन्होंने पहली बार पवन सिंह के साथ किसी एल्बम सॉन्ग में काम किया है, तो आपको बता दें कि श्वेता झा और पवन सिंह की जोड़ी गाने में अच्छी लग रही है, लेकिन पवन सिंह के सामने श्वेता कहीं ना कहीं बच्ची लगती हैं और गाने के बीच में श्वेता कहीं कहीं लिपसिंग करना भूल जाती हैं, जो बहुत ज्यादा नोटिस नहीं हो पाता है, लेकिन अगर कोई ध्यान से देखे तो उसको समझ आएगा कि जहां शिल्पी राज का लाइन है वहां श्वेता झा को लिपसिंग करना होता है, लेकिन वो लिपसिंग करना भूल जाती हैं, वहां कुछ और फुटेज दिखा दिया जाता है। यानी इस गाने को अगर बहुत ध्यान से देखा जाए तो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ जरूर मिल जाएगा और इसीलिए सोशल मीडिया पर यह कहा जा रहा था कि हो सकता है इस गाने में कुछ कमी रह गई है, जिसको सुधारने के लिए गाने को प्राइवेट कर लिया गया है और अगर वो सब कमी सुधार ली जाएगी तो गाने को फिर से री अपलोड कर दिया जाएगा, इसलिए गाने को जानबूझकर प्राइवेट कर लिया गया है। हालांकि गाना फिर से वापस आ चुका है, आप जाकर गाने को सुन सकते हैं। बाकी इस गाने के डायरेक्टर रवि पंडित हैं, जिन्होंने पवन सिंह के कई गानों को डायरेक्ट किया है और गाने का वीडियो क्वालिटी भी शानदार है। गाने में कुछ किन्नर समाज के लोग भी नजर आए हैं, जो इस गाने के हुक लाइन पर लिपसिंग करते हुए, ताली बजाते हुए, डांस करते हुए, झूमते हुए नजर आ रहे हैं। और इस गाने में आपको कैरेक्टर आर्टिस्ट संजय वर्मा भी नजर आएंगे, जो कि अक्सर पवन सिंह की फिल्मों में एक्टिंग करते हुए, कॉमेडी करते हुए नजर आते हैं। बाकी अभी तक पवन सिंह और उनकी टीम की तरफ से गाने को लेकर कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं दी गई है, यानी ये नहीं बताया गया है कि गाने को क्यों प्राइवेट किया गया और गाने को फिर से दोबारा क्यों रीलोड किया गया। बाकी आपको पवन सिंह का इस साल का पहला देवी गीत कैसा लगा, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।